राश्ट्रिय बजरंगल और अंतराश्ट्य हिंदू परिश्यत की और से रविवार को भगवाराली का आयोचिन किया क्या इसका उदेश्य स्वतनता सेनानी और महानकरांतिकारी भगत सीह, राजगुरू और सुवदेव साथ ही पलवामा के आतन की हमले में शहीदों जवानों की शहातुत को याद करना था इस अंदर में राश्ट्य बजरंग दल और अंतराश्ट्य हिंदू परिश्यत की नाखपुर महानगर अदेश्य कौस्तुब आवले ने अधिक चानकारी सांजा की युवाओं में देश के क्रांतिकारियों और शहीदों की प्रती सम्मान जागे इस सुद्देश से रविवार को राश्ट्य बजरंग दल और अंतराश्ट्य हिंदू परिश्यत की और से भगवा रैली निकाली गई रविवार को आयुचित इसरेली में बात करते हुए राश्ट्य बजरंग दल और अंतराश्ट्य हिंदू परिश्यत के नागपुर महानगर अधियक्ष कौस्तुब आवले ने युवाओं को समझाते हुए कहा की जिस तरह वो हरवर्ष चौदा परवरी को वैलेंटाइन्स जे मनाते हैं उसे ना मनाते हुए वो ये दिन अपने मातापिता की प्रती सम्मान में वैतीत करें आज 13 फेबरुवरी 2022 रविवार का दिन है राष्ट्य बजरंग अंतर राष्ट्य इंदू परिशवद और राष्ट्य बजरंग दल के तरफ से डॉक्टर प्रविन भाई जी तोगडिया इनके आदेश से हम नागपुर महानगर में एक भगवा रेली का आयोजन किया गया है रेली का मेन उद्देश यह है कि राजगुरु भगत सिंग और सुक्देव जो हमारे वीरक रंधिकारी जिनको 13 फेबरुवरी 1931 को फाची की शिक्षा सुनाई कही थी उनके संबान में रेली है और जो पुल्वामा में हमारे 40 जवान शहीद हुए थे उनके संबान में और हम सभी युवा वर्ग को ये बताना चाहते हैं कि आप 14 फेबरुवरी को वेलेंटाइन दे मनाते हैं वही आप लोगों ने ये भी सोचने चाहिए कि 14 फेबरुवरी को हमारे क्रंधिकारी जिनोंने हमारे भारत देश को आजादी दिलाई है उनको फाची की शिक्षा द साथ फ्रेंज के साथ मनाते उससे अच्छा आप आपके गर्बे माता पीता का संपान करिए यही हम अंतर राष्ट अंदो परिशद राष्ट बजरंग दल सभी युवाओं को बताना चाहते हैं वही हमारा एक नारा है शहीदों के संपान में राष्ट बजरंग दल मैदान में ऐसा नारत दिया गया कैमरे परसन राजकमा मोहर के साथ दिशाटवा बीसीन न्यूस नाखपुर